इस इस कोशन नुबर 72 ऑफ केवेस पेज़िटी फिजिक 2017 फॉलोविंग कोशन है व मोर दिन वन चोईश इस करेक्ट मतलब इसमें कुछ आपको आपको सही है कुछ गलत है आपको बतारे कि कौन से सही है एक से ज्यादा सही हो सकते हैं पहला है प्लैंक कॉंस्टेंट और अग प्लैंक का की के बटर रहें ले वह सबके लिए डामेशला निकाल लेते हैं प्लेंग व्लैंक कॉंस्टेंट के लिए सबसे पहले है उनक कॉंस्टेंट के है एककॉल्प तो उपर जाके प्लस वन हो जाए तो कितना वचाही मैनेस वन यानि कि H का blank constant का dimension formula हाएगा ml square t-1 अब angular momentum का देख लेते हैं तो angular momentum को हम L से denote करते हैं और इसको आप r cross p भी लिख सकते हैं r cross p अब r मतलब l, r का dimension formula l होगा यहाँ पर p momentum है जो कि mass into velocity होता है तो mass का m velocity का lt-1 तो यहाँ जगे ml square t-1 तो angular momentum का dimension formula अब इसको t-1 है applying constant का भी ml square t-1 है यानि कि option a तो हमारा सही है अब जितने भी option है उसमें देख लो a किस किस में है तो option d में a नहीं है तो इसको हटा दो तो अभी हम बाकी के लिए चेक करेंगे अब चलते हैं option b पर impulse और linear momentum impulse क्या होता है impulse होता है change in momentum यानि कि mass into change in velocity तो impulse का dimension formula आएगा mass का m velocity का lt-1 यानि कि mlt-1 और अगर आप linear momentum का देखो मेरे आपको क्या बताया change in momentum linear momentum क्या होता है mass into velocity तो वही तो भी अमने निकाला mass into change in velocity और mass into velocity बात एक ही है इसका velocity का lt-1 और mass का m तो इसका भी dimension formula है निका momentum का भी dimension formula mlt-1 आएगा तो यह statement भी सही है अब आप वह option देखो जिसमें a और b दोनों आ रहे हो अब a और b इसमें b नहीं है तो इसको अटा दो अब इसमें भी a और इसमें भी a भी यह बाकी अब हम देखेंगे c और d में अब आज़ाओ टोर्क पर तो टोर्क टोर्क का dimension formula क्या होता है और क्रोस एफ सोरी टोर्क का formula था और क्रोस एफ dimension formula अगर आप इसका निकालेंगे टोर्क के लिए तो आर मतलब distance यानिकी length तो इसका ए होगा force का होता है mass into acceleration या mlt-2 भी आप लिख सकते है mlt-2 तो टोर्क का dimension formula होगा m l square t-2 तो टोर्क का formula हो गया है अब निकालते है काइनटिक energy का तो काइनटिक energy का formula होता है half mv square यानिकी mass का m velocity का lt-1 का square तो ml square t-2 तो kinetic energy का formula आ जाएगा ml square t-2 तोर्क का भी याता है ml square t-2 यानिकी c भी सही है अब जब c सही है तो option c हमारे correct हो जाए क्योंकि इसमें तो c आई नहीं रहा तो इसको अटा दो तो सही answer होगा option c capacitance और current देखो current i equal to होता है q by t और capacitance को आप निकाल सकते है q equal to c v से तो अगर आप निकालेंगे उसके dimensional formula तो वो same नहीं आएगा तो हमें correct statement लेनी होई तो वो जाएगा abc यानिकी option c है है